इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। OB-Cal 3 Sachet एक विटामिन डी तीन सप्लीमेंट है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से विटामिन डी तीन की कमी को प्रबंधित करने और रोकने के लिए किया जाता है। विटामिन डी तीन स्वस्थ हड्डियों की वृद्धि, गठन और रखरखाव के लिए आवश्यक है। इस आवश्यक विटामिन की कमी से हड्डियों से संबंधित कई विकार हो सकते हैं, जैसे ऑस्टियोपोरोसिस, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म और रिकेट्स। कैल्शियम अवशोषण जैसी कई शारीरिक प्रक्रियाओं के लिए विटामिन डी तीन की भी आवश्यकता होती है। ये हड्डियों को मजबूत रखने के लिए आवश्यक है और कमजोर और भंगुर हड्डियों से जुड़ी किसी भी स्थिति को रोकने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, विटामिन डी तीन का उपयोग मुख्य रूप से कैल्शियम के निम्न स्तर को रोकने के लिए किया जाता है। यह विटामिन डी तीन की कमी को पूरा करता है। बेहतर कैल्शियम अवशोषण के लिए विटामिन डी तीन की आवश्यकता होती है। दो, कैल्शियम के अवशोषण के लिए विटामिन डी तीन की आवश्यकता होती है, जो स्वस्थ हड्डियों के विकास और रखरखाव के लिए आवश्यक है। तीन, विटामिन डी तीन प्रतिरक्षा प्रणाली के नियमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि यह रोगाणुरोधी प्रोटीन के संश्लेषण की सुविधा प्रदान करता है, जो वायरस और बैक्टीरिया से लड़ता है। चार, विटामिन डी तीन मांसपेशियों के कार्य और मजबूती के लिए महत्वपूर्ण है और मांसपेशियों के तंतुओं के विकास और मांसपेशियों के संकुचन और विश्राम में योगदान देता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।